अरे, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम घटनाक्रम में एक जापानी उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया है कि समलैंगिक विवाह से इनकार करना असंवैधानिक है। अदालत ने कहा कि यह समान लिंग वाले जोड़ों के परिवार रखने के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। यह फैसला तीन समलैंगिक जोड़ों द्वारा दायर मुकदमे के जवाब में दिया गया था, जिन्हें शादी के अधिकार से वंचित कर दिया गया था। सरकार ने तर्क दिया कि जापानी कानून के तहत समलैंगिक विवाह को मान्यता नहीं दी गई है, लेकिन अदालत ने इस तर्क को खारिज कर दिया और कहा कि मौजूदा कानून संविधान का उल्लंघन करता है। अदालत ने समलैंगिक संबंधों को अनुमति देने वाले किसी भी कानून की कमी को दूर करने के लिए तत्काल सरकारी कार्रवाई का आह्वान किया है। सरकारी कार्यालय समलैंगिक जोड़ों को विवाह का दर्जा देने से इनकार करना जारी रख सकते हैं, जब तक कि मौजूदा कानून को एलजीबीटीक्यू जोड़ जोड़ों को शामिल करने के लिए संशोधित नहीं किया जाता है या एक नया कानून नहीं बनाया जाता है जो अन्य प्रकार के संघों की अनुमति देता है।